सो गाइस आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं TATA Tiago के FaceLift वेरिएंट के बारे में, क्योंकि भाई जो टाटा की टियागो है ना, इस गाड़ी में आपको काफ़ी सारे नए नए चेंजेस वगैरह मिलने वाले हैं। और आज आपको हम आने वाली TATA Tiago FaceLift के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं कि ये गाड़ी अब आपको कितनी ज़्यादा चेंज मिलने वाली है, ऐसी कुछ आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। टाटा की जो टियागो है ना, इस गाड़ी में आपको मिल जाता है ग्यारह सौ निन्यानबे सीसी का इंजन, यानी कि 1.2 लीटर के साथ ये इंजन आता है। और जो टियागो है इसमें अभी आपको मिलता है इंजन थ्री सिलेंडर, जो कि यार वाइब्रेशन थोड़ी सी ज़्यादा होती है, स्मूथनेस बहुत ही कम होती है। और इसकी जो पावर है ना, मैक्स पावर, वो आपको मिल जाती है छियासी एच पी की। तो इसकी भाई जो एच पी है ना पावर, वो डेफिनेटली आठ से दस एच पी बढ़ जाएगा, लगभग आपको सौ एच पी मान के चलो। इंजन में भाई आपको फोर सिलेंडर मिल जाएगा, डिस्प्लेसमेंट ऑलमोस्ट सेम रहेगा, थोड़ा बहुत का फ़र्क हो सकता है। बाकी यार भाई जो गाड़ी का मैक्स टॉर्क है ना, वो आपको लगभग 120 एन एम के आसपास तक का मिलेगा। माइलेज जो है ये गाड़ी आपको कंबाइन करके देगी 16 का, सिटी में देगी 14 का, हाईवे पे देगी 18 का। और भाई ये गाड़ी जीरो टू हंड्रेड लगा देगी 17 सेकंड में लगभग। बाकी यार भाई इंजन की बात हो गई, अब बात करते हैं गाड़ी का लुक, जो कि बहुत मैटर करता है। इसमें जो है भाई आपको मिल जाएगा बिल्कुल ही नया हेडलाइट, जो कि आपको टाटा हैरियर, टाटा नेक्सॉन की याद दिलाएगा, लेकिन शेप में डिफरेंस होगा, लगभग सिमिलर रहेगी। टाटा का आपको मिल जाएगा मिड में थ्री डी में लोगो। साथ ही भाई इस गाड़ी में आपको मिल जाएगा इंटीग्रेटेड फॉग लैंप, एलईडी के डीआरएल। और ये गाड़ी भाई बिल्कुल ही FaceLift होकर आएगी। तो गाड़ी का जो बोनट है, बम्पर है, डोर है, और भाई जो गाड़ी के बैक प्रोफाइल है, ये सब कुछ आपको बिल्कुल ही मस्कुलर देखने को मिल जाएगी। गाड़ी में आपको कंपनी जो है सनरूफ वगैरह प्रोवाइड करा देगी। साथ ही भाई ये गाड़ी इसमें इसमें जो भाई आपको मिल जाएगा रूफ रेल भाई, जो कि पहले से ही लगा लगाया आएगा भाई, इससे आपको काफ़ी बेटर फील आएगा। बाकी यार भाई कंपनी जो है भाई गाड़ी में आपको कवर वगैरह तो प्रोवाइड कराती ही रहती है। ये सारी चीज़ें तो काफ़ी बेसिक सी हैं। और भाई अगर बात करें गाड़ी का डायमेंशन, तो भाई इसकी जो ओवरऑल लेंथ है वो आपको तीन हज़ार सात सौ पैंसठ एम एम की मिल जाएगी। चौड़ाई आपको मिलेगी सोलह सौ सतहत्तर एम एम की, हाइट आपको मिल जाएगी पंद्रह सौ पैंतीस एम एम की। भाई गाड़ी का जो डैशबोर्ड है वो आपको मैट फिनिश में देखने को मिल जाएगा। बाकी भाई हैंड रेस्ट वगैरह आपको देखने को मिलेगा, जो कि भाई आपके हाथ को काफ़ी अच्छा फील वगैरह करा देगा। बाकी यार भाई गाड़ी में आपको मिल जाएगा पाँच लोग को बैठाने की कैपेसिटी, पैंतीस लीटर का फ्यूल टैंक, दो सौ बयालीस भाई आपको मिल जाएगा बूट स्पेस।
साथ ही भाई गाड़ी में आपको फ्रंट में डिस्क, रियर में drum, ABS, EBD, hill assist वगैरह देखने को मिल जाएगा। जो टायर है भाई ना TATA Tiago का, वो आपको 180 या 185 के आसपास तक का मिलेगा, जो कि सिक्सटी आर पंद्रह का रहेगा। स्पेयर व्हील भाई जो है वो आपको 175 मिल जाएगा। और ये गाड़ी जो है दो व्हील्स के साथ आएगी, एक आएगा अलॉय व्हील और एक आएगा स्टील व्हील, तो वो तो आपका ऑप्शन में रहेगा भाई। बाकी गाड़ी में आपको फॉग लैंप वगैरह देखने को मिल जाएगा, जो कि भाई आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। लेकिन ये फॉग लैंप एलईडी में रहेगा, ना कि हेलोजन में। लेकिन काफ़ी अच्छा आपको लाइट की जो थ्रो है ना वो आपको प्रोवाइड करा देगा। बाकी यार भाई इसमें जो है आपको भाई फीचर वगैरह तो मिलते ही हैं। साथ ही भाई इस गाड़ी में आपको जो मजबूती मिलती है ना वो किसी भी गाड़ी में आपको ये चीज़ें नहीं मिलती हैं। टाटा की गाड़ियाँ भाई थोड़ी सी रफ़ एंड टफ होती हैं, थोड़ी सी स्लो होती हैं, बट ये कारें काफ़ी मजबूत होती हैं। इनके सामने मारुति, ह्यूंडई ये सारी गाड़ियाँ एक बार को धोखा दे देंगी, लेकिन ये नहीं देने वाली है। और इसका जो प्राइस है ना भाई वो आपको अभी मिल जाता है पाँच लाख रुपए से लेके आठ लाख रुपए के बीच में एक्स शोरूम। तो भाई जो नई आएगी ना टाटा की टियागो, प्राइस आपको लगभग मिलेगा एक्स्ट्रा पचास हज़ार रुपये तक का। और भाई ये गाड़ी लॉन्च होने वाली है आने वाले चार से छः महीने के बीच में। अगर आपका मन हो टाटा की टियागो परचेज़ करने का भाई, या फिर आपका बजट है पाँच लाख रुपए के ऊपर ऊपर, तब आप इस गाड़ी के लिए वेट ज़रूर करना। तो भाई जो वीडियो है लाइक कर देना। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय।